इस वीडियो को शुरू करने से पहले I want to wish you all a very happy and safe Diwali. Diwali किसे पसंद नहीं होती? अच्छा खाना, नए कपड़े, लेकिन सवाल उठता है कि Diwali मनाने के पीछे साइंटिफिक रीज़न क्या है? हम Diwali क्यों मनाते हैं? क्या Diwali पर दिया जलाने से कोई फ़र्क पड़ता है? Diwali हर साल अलग अलग डेट्स पर क्यों मनाई जाती है? नमस्कार, मैं कृतिका रावत। वैसे तो हम बचपन से ही पढ़ते आए हैं कि हम Diwali क्यों मनाते हैं, लेकिन आज the explainer show की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी Diwali से जुड़े कुछ साइंटिफिक फैक्ट्स। हम Diwali पर दिया क्यों जलाते हैं? उजाले की अंधेरे पर जीत के अलावा इन दियों को जलाने के पीछे साइंटिफिक रीजन भी है। ऐसा दुनिया के सबसे खतरनाक जानवर को भगाने के लिए किया जाता है, जो पचास परसेंट एग्जिस्टेड पॉपुलेशन की मौत के लिए जिम्मेदार है। ये जानवर एक मच्छर है। ये मच्छर हर साल अप्रॉक्सीमेटली वन मिलियन डेथ्स के लिए जिम्मेदार है। Diwali विंटर्स की शुरुआत में ही मनाई जाती है, जब टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी कम होती है। ये मौसम इन कीड़ों के तेजी से बढ़ने के लिए फेवरेबल होता है, इसलिए उस टाइम जब मॉस्किटो रेपेलेंट्स नहीं हुआ करते थे, तब हमारे पूर्वजों ने नेचुरल चीज़ों का यूज़ करके इन कीड़ों को दूर भगाने के लिए दियों का यूज़ किया था, जो कि आज के रेपेलेंट से काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव और काफ़ी कम हार्मफुल है। उन दियों में हमारे पूर्वजों ने ऐसा कोई सीक्रेट यूज़ नहीं किया था, सिर्फ वो क्ले से बने दियों में पाँच तरह के ऑयल्स का मिक्सचर डालते थे। उन ऑयल्स में है coconut oil, mahua oil, castor oil, neem oil और घी। इस तेल को पंच दीपम तेल के नाम से भी जाना जाता है। Diwali से पहले हम अपने घरों की सफाई क्यों करते हैं? माना जाता है कि Diwali वो टाइम होता है जब देवी लक्ष्मी हमारे घर में आती हैं। लक्ष्मी जी धन, शांति और समृद्धि लाती हैं, इसलिए लक्ष्मी पूजा को और ज़्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए हम अपने घर की सफाई करते हैं और उसे सजाते हैं, क्योंकि स्वच्छता ईश्वरत्व के बगल में है। लेकिन इसका साइंटिफिक रीज़न ये है कि एक साफ सुथरा घर उस घर में रह रहे लोगों में पॉजिटिव एनर्जी लाता है। दूसरा रीज़न ये है कि Diwali मिड अक्टूबर से मिड नवंबर के बीच मॉनसून एंड होने के ठीक बाद मनाई जाती है, इसलिए सफाई इंश्योर करती है कि मॉनसून के टाइम पर आए सभी जर्म्स मर जाएं। हम Diwali के दौरान रंगोली क्यों बनाते हैं? कहा जाता है कि रंगोली घर की खुशी, पॉजिटिविटी और लाइवलीनेस रिप्रेजेंट करती है और इसका रीज़न वेल्थ और लक की देवी लक्ष्मी जी का स्वागत करना है। लेकिन इसके अलावा रंगोली बनाने के पीछे साइंटिफिक रीज़न भी है। पहले के ज़माने में रंगोली बनाने के लिए चूना पत्थर या अनाज पाउडर का इस्तेमाल किया जाता था, जो कीड़ों को घर में एंटर करने से रोकता था। साथ ही इसकी ज्योमेट्री और कलरफुल नेचर दिमाग को शांत करता है। हम हर साल अलग अलग डेट्स पर Diwali क्यों मनाते हैं? न्यू ईयर, क्रिसमस और बाकी ईयरली सेलिब्रेशंस की तरह Diwali एक पर्टिकुलर डे पर नहीं मनाई जाती है, क्योंकि हर साल एग्जैक्ट डेट्स बदलती हैं और ये दिन मून की पोजीशन यानी लूनर कैलेंडर से डिटरमाइन होता है। आमतौर पर Diwali अक्टूबर और नवंबर के बीच ही आती है।
Diwali का नेचर पर डिपेंडेंट होना उसे और भी बेहतर बनाता है, क्योंकि नेचर ही हमें बताता है कि हमें Diwali कब मनानी चाहिए। I hope the explainer show की इस वीडियो के जरिए आप Diwali के पीछे के माइथोलॉजिकल रीजंस के साथ साथ साइंटिफिक रीजन से भी अवेयर हो गए होंगे। ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक्स पर वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल ईजी ज्ञान को। Thank you.